पेश है सुपर टेस्टी आलू वेजिटेबल Veg Burger। तो फ्रेंड्स, आप देखिए कितना डिलीशियस हमारा आलू वेजिटेबल बर्गर बन करके रेडी है। तो वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें, वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहें और एक लाइक शेयर तो बनता है, क्योंकि हम इतनी मेहनत करते हैं आपके लिए। आइए शुरू करते हैं आलू बर्गर बनाना। सबसे पहले हमने एक कढ़ाई को प्री हीट कर लिया था। उसके बाद 2 टीस्पून मस्टर्ड ऑयल डालें। जैसे ही तेल गर्म हो जाए आधा छोटी चम्मच जीरा डालें। जीरा चटक जाने के बाद 3 से 4 हमने प्याज को बिल्कुल महीन चॉप कर लिया था। इसको डाल करके 5 से 10 मिनट तक आपको ओपन में बिल्कुल भूनना है। आपको कढ़ाई को कवर बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि अगर आप कढ़ाई को कवर कर देंगे तो प्याज आपका पानी छोड़ने लगेगा और गल जाएगा। प्याज को हमें गलाना नहीं है, बिल्कुल ब्राउनिश करना है। आप देख सकते हैं 7 से 8 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे 2 बड़े टीस्पून अदरक लहसुन मिर्ची का पेस्ट। ये एक बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देता है हमारे आलू मिक्सचर को। फ्रेंड्स, आपको 1 मिनट तक इसको भी ओपन में भून लेना है, जिससे इसका कच्चापन का टेस्ट बिल्कुल निकल जाए। 1 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटी चम्मच चाट मसाला और आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। अब ओपन में आधा मिनट तक इन मसालों को भून लें। फ्रेंड्स, इनसे ज़्यादा कोई भी मसाला इसमें ऐड ना करें। अब हम स्वाद अनुसार ऊपर से सादा नमक डाल देंगे। नमक आप पहले ना डालें, नहीं तो आपका मिश्रण पानी छोड़ने लगेगा। 5 से 6 आलूओं को हमने पहले बॉयल कर लिया था और उसका छिलका उतार करके मैश कर लिया है। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स करें। फ्रेंड्स, इतने अच्छे से मिक्स करें कि सभी मसालों और नमक की कोटिंग बहुत अच्छे से आलूओं पर चढ़ जाए, क्योंकि अगर आलूओं पर मसालों की कोटिंग कहीं-कहीं छूट जाएगी तो बिल्कुल भी बर्गर आपका अच्छा नहीं बनेगा। अब हम फाइनली लास्ट में ऊपर से पीनट यानी कि मूंगफली के सीड डालने वाले हैं। फ्रेंड्स, ये पूरी तरीके से optional है, क्योंकि बर्गर में मूंगफली के सीड्स नहीं होते हैं। हमारे यहाँ बच्चों को बहुत पसंद है, इसलिए मुझे डालना पड़ा। बारीक कटी हुई धनिया से ऊपर से गार्निश कर दें और इन सभी को मिक्स करें। अब गैस का फ्लेम बंद कर दें। आप देखिए कितना बढ़िया खिला खिला सा हमारा आलू बर्गर बन करके रेडी है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। हमने यहाँ पर सभी आलूओं को एक प्लेट में निकाल लिया है। अब छोटी सी लोई तोड़ करके हाथ में बिल्कुल रिफाइंड या फिर देसी घी लगा करके इस तरह से आपको आलूओं को गोल गोल करना है। अब थोड़ा सा चिपटा कर दें। ये देखिए, इसी तरह आपको भी शेप देना है। 5 से 6 हमने ब्रेड को मिक्सर जार में डाल करके ग्राइंड कर लिया था कोटिंग के लिए। अब देखिए, अब ऊपर से इसको अच्छे से बिल्कुल दबा दबा कर गार्निश कर दें ब्रेड क्रंच से, जिससे बहुत ही क्रिस्पी और करारी आलू टिक्की हमारी बन करके रेडी हो। फ्रेंड्स देखिए, वन बाय वन करके हम सभी आलूओं को इस तरह से रेडी कर लेंगे। आइए नेक्स्ट हमने फिर से रेडी करना है। फिर से सेम प्रोसेस से हमने आलूओं की लोई तोड़ ली है और हाथों में गोल गोल घुमा करके गोल शेप दे दिया है। अब ब्रेड क्रंच में इसको अच्छे से उलट पुलट कर ऊपर से ब्रेड क्रंच चिपका दे। अब हाथों से थोड़ा सा पुश कर दें। ये देखिए, सेकेंड भी हमारा आलू टिक्की बन करके रेडी है। ऐसे ही वन बाय वन करके सभी आलू टिक्कियों को हम रेडी कर लेंगे। आइए फटाफट से रेडी कर लेते हैं। ये देखिए, हमने सभी आलू टिक्कियों को रेडी कर लिया है फ्रेंड्स। अब चलते हैं इसको फ्राई करने के प्रोसेस की ओर। फ्राई करने के लिए एक पैन में 4 बड़े टीस्पून रिफाइंड ऑयल डालकर हमने अच्छे से गर्म कर लिया है। अब वन बाय वन करके सारे टिक्कियों को इसमें डाल करके ब्राउन फ्राई कर लेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही सावधानीपूर्वक आप टिक्कियों को डालें क्योंकि तेल हमारा बहुत गर्म है। तीन से चार मिनट हो चुके हैं। अब सभी टिक्कियों को वन बाय वन करके हम पलट देंगे। देखिए कितना ब्राउनिश कलर का हमारा आलू टिक्की बन करके रेडी है। फ्रेंड्स, ये टिक्की बहुत ही क्रिस्पी है। आपको बिल्कुल लो फ्लेम पर टिक्कियों को फ्राई करना है उलट पलट कर। अब वन बाय वन करके हम सारे टिक्कियों को एक प्लेट में निकाल लेंगे क्योंकि नेक्स्ट हम बनाने वाले हैं बर्गर। अब देखिए हम कितनी सारी सब्जियों को बर्गर में यूज़ करने वाले हैं। सबसे पहले हमने कैबेज यानी पत्ता गोभी को क्रश कर लिया है, बीटरूट यानी चुकंदर को बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होने तक कट कर लिया है, पाँच से छः कुकुम्बर यानी खीरा को हमने बिल्कुल ट्रांसपेरेंट कट कर लिया है, तीन से चार टोमेटो यानी कि टमाटर को भी महीन कट कर लिया है। नेक्स्ट हमने लिया है अमूल चीज़, ये स्लाइसेस वाले चीज़ है। फ्रेंड्स, आप चाहें तो मोज़रेला भी यूज़ कर सकते हैं, पर हमें बर्गर में ये बहुत पसंद आता है क्योंकि एक पूरा का पूरा चीज़ इसमें डाल दो बर्गर में और एक बहुत ही बढ़िया सा हमारा बर्गर बन करके रेडी होता है। हमने यहाँ पर बर्गर ब्रेड लिया है चार। आप देखिए बिल्कुल हमने बेकरी वाला बर्गर ब्रेड लिया हुआ है। अब वन बाय वन करके सभी को प्लेट में मैं निकाल करके कट कर लेती हूँ। आप देखिए बिल्कुल ताज़ा बर्गर ब्रेड आपको लेना है। बर्गर बनाने के लिए मैं हमेशा बेकरी का ही बर्गर ब्रेड यूज़ करती हूँ। फ्रेंड्स, अब बीच से नाइफ़ की सहायता से दोनों सिरों को आप अलग कर दें, बिल्कुल संभल कर कर करें क्योंकि आपका हाथ ना कटने पाए। फाइनली हमने दोनों सिरों को अलग कर लिया है। अब चलते हैं बर्गर बनाने। एक निचला सिरा हमने नीचे रख दिया है। अब ऊपर से सबसे पहले चिली सॉस से स्प्रेड कर दें। अब नेक्स्ट हमने यहाँ पर आलू टिक्की को ऊपर से रखना है। अब हमने नेक्स्ट इसमें रखना है बीट रूट यानी कि चुकंदर, दो चुकंदर रखें। अब हमने इसके ऊपर एक टमाटर रखना है। थोड़ा सा हमने पत्ता गोभी को जो क्रश किया था उसको डाल दें। अब हमने एक चीज़ को पूरा का पूरा ऊपर से डाल दें। फ्रेंड्स, इसीलिए मैंने कहा था कि स्लाइसेस चीज़ मुझे बहुत पसंद आते हैं। अब हम ऊपर से दूसरे वाले सिरे पर टोमेटो सॉस लगा देंगे। अब इन सभी को हम ऊपर से चिपका देंगे। ये देखिए कितना बढ़िया हमारा बर्गर बन करके रेडी है। अब इसको ओवन में थोड़ा सा दबा दबा कर सेट कर दें और ओवन में इसको पका दें। ऊपर से थोड़ा सा बटर डाल दें। अब हमने ओवन को प्री हीट कर लिया है। ये देखिए कितना बढ़िया हमारा मार्केट वाला बिल्कुल बर्गर बन करके रेडी है। फ्रेंड्स, हमारा ओवन प्री हीट हो चुका है। अब हम इसमें बर्गर को डालने वाले हैं। इसमें से स्टैंड को निकाल दें क्योंकि स्टैंड का इसमें कोई रोल नहीं है। डायरेक्टली आप प्लेट में डाल करके बर्गर को डाल दें और सात मिनट के लिए आपको ओवन को सेट कर देना है ग्रिल पर। ये देखिए हमने सेट कर चुका है। अब वेट करते हैं सात मिनट का। सात मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं हमारा ओवन बंद हो चुका है। अब हम प्लेट को बाहर निकालते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया सा हमारा चीज़ बिल्कुल मेल्ट होकर बाहर निकलने लगा है। बिल्कुल मार्केट वाला बर्गर बन करके रेडी है। ऐसे ही वन बाय वन करके हम सभी बर्गर को रेडी कर लेंगे। आप देखिए फ्रेंड्स, हमने कितने सारे एक बार में बर्गर बना करके रेडी कर लिया है। अब सेकेंड पार्ट पर ऊपर से सॉस लगा दें टोमेटो का और ऊपर से सभी को कवर कर दें। ये देखिए फटाफट से हम एक बार में चार से पाँच ओवन में डालने वाले हैं। ये देखिए कितना टेस्टी हमारा बर्गर बन करके रेडी है। बिल्कुल बर्गर किंग में भी आपको ऐसा बर्गर नहीं मिलने वाला है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, यह बर्गर बहुत ही बढ़िया बन करके रेडी होगा। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अपने रिव्यू हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। ये देखिए चार बर्गर हम अवन में डालने वाले हैं।
अभी हम अवन से निकाल कर बाहर भी आपको दिखाएंगे कि हमारा कितना बढ़िया चीज़ मेल्ट होकर बिल्कुल बर्गर से बाहर निकल जाता है। खाने में तो बिल्कुल सुपर टेस्टी लगता है। तो आप एक रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आइए देखिए कितना बढ़िया हमारा बर्गर बन करके रेडी है। फ्रेंड्स, आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और हमेशा की तरह चैनल पर नए हैं तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।